नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel new academy में। आशा करते हैं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने जो है आधुनिक भारत का इतिहास का जो सिलेबस है, कैसे कैसे पढ़ने की एक रणनीति समझ लीजिए, उसको सिलेबस ना समझ के कैसे कैसे हम रणनीति करके अपना पढ़ाई करेंगे, उसका एक जो है खा, खाका हम लोगों ने तैयार किया था। आप लोग जो है उसका नोट्स बना लिए होंगे। अब हम उसी से एक एक करके क्रम वाइज पढ़ते चलेंगे। तो आज उसी क्रम में ये पहला वीडियो है यूरोपीय कंपनियों का आगमन। देखेंगे कि कैसे कैसे यूरोपीय कंपनी हमारे देश में आती हैं, क्या वजह रही कि उनको जो है आना पड़ा हमारे देश में। तो आइए देखते हैं। तो आइए देखते हैं कि इसमें क्या वजह, भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन। ठीक है, तो यहाँ पे कारण हम सबसे पहले जानेंगे। देखिए यहाँ पे यूरोप है और यहाँ पे है भारत। भारत और यूरोप के मध्य जो है व्यापार चलता रहता है। और फिर क्या होता है कि एक कारण बनता है कि बीच में एक जगह होता है कुस्तुनतुनिया। कुस्तुनतुनिया एक जगह रहती है जहां पे अरब वासियों ने अपना क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। और वो जो है भारत और यूरोप के मध्य व्यापार को नहीं होने देते हैं, वो उनको परेशान करते हैं। अर्थात पूरी तरह से भारत और यूरोप के मध्य व्यापार ठप पड़ जाता है। तो यूरोपवासी काफी परेशान हो जाते हैं और वो सोचते हैं क्यों ना हम कोई एक नया समुद्री मार्ग खोज लेते हैं, जिससे जो है ये जो है स्थलीय मार्ग के और समुद्री मार्ग दोनों से होता था व्यापार। फिर इन्होंने क्या किया, एक नए मार्ग की खोज करने के लिए निकल पड़ते हैं। तो वहां पे यूरोप में एक राजा थे जिनका नाम था प्रिंस हेनरी। वो इन सब को लेके काफी जो है उत्सुक थे कि नए जो है मार्ग की खोज हो और नया एक व्यापारिक संबंध भारत के और यूरोप के मध्य स्थापित हो सके। तो उसी क्रम में वो जो क्या करते हैं, काफी जो है नाविकों को या जो है समुद्री जो नाविक होते हैं उनको प्रेरित करते हैं। प्रेरित का मतलब आप जाओ, आपको जो आवश्यकता होगी हम देंगे। ठीक है, तो इस प्रकार का उनको पूरी तरह से वो व्यवस्था देते थे। तो उन्होंने उसी क्रम में काफी सारे नाविक गए जो नहीं सक्सेस हुए। जो सक्सेस हैं मतलब जो नाविक जो कोई मार्ग की खोज किए हैं या नए देश की खोज कर पाए हैं, उन्हीं के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। तो उस क्रम में आते हैं एक कोलंबस। कोलंबस जो निकलते थे भारत की खोज के लिए निकले थे, लेकिन वह अपना मार्ग भटक जाते हैं और वो नए जगह पहुंच जाते हैं और उस जगह नई जगह का नाम होता है अमेरिका। तो वो समय था चौदह सौ बानवे ईस्वी का। ठीक है, तो चौदह सौ बानवे ईस्वी में इन्होंने अमेरिका की खोज की। फिर एक व्यापारी आते हैं जो थे Vasco da Gama. Vasco da Gama क्या करते हैं कि वो भी निकलते हैं खोज करने के लिए। चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वो सफल हो जाते हैं और जो है चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वो जो है जो है भारत के आ, क्या नाम था उसका, केरल के कालीकट नामक जगह पे पहुंचते हैं। वहां पे राजा जमोरिन जो है खुश होकर उनके काफी मतलब एक भारत में क्या होता है, अतिथि देवो भव की जो है भावना होती है, भारत में आज भी वो भावना व्याप्त है। तो वो जब एक भाई दूसरे देश से आए थे तो हमारे लिए वो अतिथि थे, तो जमोरिन ने उनका काफी भव्य स्वागत किया, उनको बहुत आदर सत्कार किया, खिलाया पिलाया, दो चार दिन रहे जो भी थे। इसके बाद क्या हुआ कि वो जो है अपना यहाँ से कुछ जो है मसाले, भारत के मसाले आज भी उस समय तो प्रचलित थे, आज भी बहुत फेमस हैं। तो यहाँ से वो मसाले लेके जाते हैं अपने देश में, वहां पे उसको बेचते हैं, ठीक है। तो उनको क्या होता है, साठ गुना मुनाफा होता है। तो ये बात जो है पूरे यूरोप में पूरी आग की तरह फैल जाती है कि भारत में व्यापार करना बहुत ही फायदे का सौदा है। क्या होता है कि जो है जो पुर्तगाल से तो व्यापारी आते ही आते हैं और अन्य देशों से भी व्यापारी आना शुरू हो जाते हैं। तो आइए देखते हैं पुर्तगाल से कैसे आए, फिर उसके बाद अन्य देशों, यूरोप के अन्य देशों से कैसे कैसे व्यापारी आते हैं, उस क्रम में हम देखते हैं। तो जो प्रमुख देश हैं उनको हम पढ़ेंगे। हाँ, यहाँ पे वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानवे में आ जाता है। फिर उसके बाद एक पुर्तगाल का ही एक जो है नाविक था, क्या नाम था उसका, पेट्रो अल्वरेज। पेट्रो अल्वरेज जो है पंद्रह सौ ईस्वी में आता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है इसलिए यहाँ पे नोट डाउन किया गया है कि पूछा गया पेट्रो अल्वरेज कब भारत में आया था, तो पंद्रह सौ ईस्वी में। फिर क्या होता है, पंद्रह सौ दो ईस्वी में वास्को डी गामा पुनः भारत आता है। तो यहाँ से कुछ एक क्वेश्चन बना हुआ है कि वास्को डी गामा भारत में कितनी बार आया था, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। तो आप कितनी बार बताएंगे, दो बार। कब कब आया, एक चौदह सौ अट्ठानवे में आया, एक पंद्रह सौ दो ईस्वी में आया। तो यहां से एक रूपरेखा बन जाती है। फिर अब हम देखते हैं कि यूरोप के अन्य देश अन्य देश के जो व्यापारी होते हैं कैसे भारत में आते हैं, उनके आने का क्रम क्या होता है, कंपनी स्थापना का क्रम क्या होता है, प्रथम फैक्ट्री कहाँ बनाई थी। यहाँ से क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा गया है, चाहे वो आई ए एस का एग्जाम हो, चाहे सिविल सर्विसेज प्रदेश में जो होते हैं पी सी एस के एग्जाम होते हैं, या छोटे मोटे भी एग्जाम जो है होते हैं जैसे एस एस सी, रेलवे, यहाँ सभी क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं कि कंपनी का आगमन का क्रम क्या है। तो हम देखते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए एक चार्ट बनाया गया है, देश, आने का क्रम, कंपनी स्थापना और प्रथम फैक्ट्री। आप लोग भी ऐसे चार्ट बना लेंगे। अगर नहीं याद हो रहा है तो आप ऐसे करके कहीं पे चिपका लेंगे तो याद हो जाएगा। वैसे भी मैं अभी यहाँ पे आपको वीडियो देखते देखते ही आपको याद करवाने वाला हूं, तो आप लोग वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिएगा। आज एक आप नई चीज सीख जाएंगे। तो कौन सा देश है, पुर्तगाल है, डच, अंग्रेज, डेनिश और फ्रांसीसी, ये ये देश थे, ठीक है। उनके आने का क्रम क्या है, तो पुर्तगाल आए थे चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में और उन्होंने कंपनी स्थापना की अपनी चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। और प्रथम फैक्ट्री उन्होंने कहाँ बनाई? केरल, जहां पे जमोरिन आया था वहीं पे केरल कोच्चि में इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री बना ली। फिर आते हैं डच। डच जो है पंद्रह सौ पंचानवे थे। आप देख पा रहे हैं कि पुर्तगाली जो है चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत आए, उसके लगभग सौ साल बाद, सौ साल के बाद जो है दूसरा कोई देश यहाँ पे आके व्यापार करना शुरू करता है। तो समझ रहे हैं कि सौ साल तक केवल पुर्तगाली ही व्यापार करते रहे। इन्होंने अपनी कंपनी स्थापना सोलह सौ दो ईस्वी में थी कि ये जो है काफी जो है सात साल के बाद भारत में कंपनी स्थापना करते हैं, ठीक है। तो प्रथम फैक्ट्री इन्होंने कहाँ बनाई थी? मसूलीपट्टनम। मसूलीपट्टनम कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। फिर देखते हैं अंग्रेज। अंग्रेज जो है सोलह सौ ईस्वी में आते हैं। इन्होंने कंपनी भी अपनी कहाँ सोलह सौ में ही बना ली थी। कहाँ बनाई थी? सूरत में बनाई थी, ठीक है। फिर आते हैं उसके बाद डेनिश सोलह सौ सोलह में, इन्होंने कंपनी स्थापना भी सोलह सौ सोलह में कर ली। केवल जो है तंजोर तमिलनाडु में इन्होंने अपनी प्रथम फैक्ट्री बनाई थी। फिर आते हैं फ्रांसीसी सोलह सौ चौसठ में, सोलह सौ चौसठ में ही कंपनी स्थापना कर लेते हैं। और प्रथम फैक्ट्री की अगर बात करा तो प्रथम फैक्ट्री इन्होंने सूरत में बनाई। यहाँ पे आप जो है ध्यान दीजिएगा, यहाँ कंपनी स्थापना और फैक्ट्री दोनों एक चीज नहीं है, ठीक है। कंपनी स्थापना का मतलब जो है यहाँ पे डाकू मतलब एक जो है नियम कानून की तरफ ये उनको नियम कानून के तहत व्यापार करने का जो है एक वो मिल जाता था कि आप व्यापार कर सकते हो, वो चीज होती थी कंपनी। और फैक्ट्री का मतलब होता था एक दुर्ग बना लेते थे वो लोग, मतलब अपना एक निवास क्षेत्र भारत में कब बनाए, तो वो चीज होती थी फैक्ट्री। फैक्ट्री का मतलब ये नहीं कि वहां पे जो है वो बनता था कुछ कारखाना वगैरह बनता था, ये नहीं। को मतलब फैक्ट्री का मतलब समझ लो निवास स्थान वो लोग अपना एक हिसाब से बना लेते थे, ये चीज का आप मतलब यहाँ समझिएगा। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली इस चार्ट को देख के आप लोग यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा कि आने का क्रम और कंपनी स्थापना सारे लोगों का सेम है। देखिए पुर्तगाल चौदह सौ अट्ठानवे में आए, चौदह सौ अट्ठानवे में ही उन्होंने कंपनी बना ली। अंग्रेज भी सोलह सौ, ठीक है, सोलह सौ सोलह में डेनिश, सोलह सौ चौसठ में फ्रांसीसी। बस एक देश है भाई साहब डच, ठीक। डच ने क्या किया था कि आने का क्रम उनका अलग है और कंपनी स्थापना का क्रम अलग है। और ये भाई साहब इतने ये इन्हीं की वजह से जो है हम लोगों को समझ लो ये चार्ट आने का क्रम और कंपनी स्थापना का अलग हो जाता है, जिसकी वजह से थोड़ी सी हम लोगों की दिक्कत बढ़ जाती है कि क्वेश्चन गलत होने का चांसेस बढ़ जाएगा, बढ़ जाता है। तो आज हम उसी को समझेंगे और कैसे समझेंगे आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो पहले हम लोग आने का क्रम याद कर लेते हैं, ठीक है। फिर कंपनी स्थापना थोड़ा सा उसमें बदलाव है, क्या बदलाव है उसके बारे में आपको बताएंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक इसको ट्रिक यूज करते हैं, ठीक है। जैसे पुर्तगाल, तो क्या है ट्रिक को देखते हैं। गाल टच कर लिया अंग्रेज ने निशा नाम की लड़की का, ठीक है।
क्या है, गाल टच कर लिया पुर्तगाल ने, सॉरी गाल टच कर लिया अंग्रेज ने निशा नाम की लड़की का, और लड़की कहाँ की थी? फ्रांस की थी। क्या है ट्रिक? गाल टच कर लिया अंग्रेज ने निशा नाम की लड़की का, वो कहाँ की थी? फ्रांस की थी। तो गाल से क्या हो जाएगा, देखिए आप पुर्तगाल में गाल आ रहा है तो गाल से आप क्या कर लेंगे भाई साहब, पुर्तगाल, ठीक। Touch touch Dutch, touch Dutch, touch से क्या हो जाएगा डच, ठीक। कर लिया, लिया यहां पे साइलेंट है, ठीक है। अंग्रेज ने, तो अंग्रेज से अंग्रेज हो गया। निशा नाम की लड़की का आप देखेंगे डेनिस निशा, डेनिस, अगर डेनिस को डेनिशा कर दिया जाए, डेनिस को अगर हम डेनिशा कर दें तो वहां से हो जाएगा निशा, ठीक है। तो निशा से हो जाएगा डेनिस, ठीक। नाम की लड़की का जो कहां की थी, फ्रांस की थी। तो ये किसका क्रम बन गया, ये हो गया कंपनियों को आगमन का क्रम। पहला कौन हो गया, पुर्तगाल, डच, अंग्रेज, डेनिश और फ्रांस, याद हो जाएगा ना, ठीक है। गाल टच कर लिया अंग्रेज ने निशा नाम की लड़की का जो कहाँ की थी, फ्रांस की थी। अब ये याद जब हो गया तो कुछ नहीं करना है, जो ये जो कंपनियों का आगमन का क्रम है, ठीक है, कंपनियों के आने का क्रम है। अब कंपनी स्थापना का क्रम में क्या करना है कि ये डच और अंग्रेज को जो है इंटरचेंज कर देना है। जहां पे डच है वहां अंग्रेज कर देना है और जहां पे अंग्रेज है वहां पे डच कर देना है। अर्थात अगर क्रम हम देखें तो हो जाएगा पुर्तगाल, ठीक है, फिर अंग्रेज, ठीक, और यहां पे हो जाएगा अंग्रेज की जगह क्या हो जाएगा डच, और डेनिश और फ्रांस वैसे के वैसे रहेंगे, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं आपने आने का क्रम और कंपनी स्थापना का क्रम बहुत अच्छे से समझ लिया, ठीक है। आप एक बार इसको लिखेंगे, नोट्स बनाएंगे, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फैक्ट्री भी याद कर लीजिएगा, बस दो लोगों का सेम है, कौन कौन सा, फ्रांसीसी का और जो है अंग्रेज का, कहाँ है, वो है सूरत में, ठीक है। और पुर्तगाल भाई साहब, पुर्तगाली जो है वास्को डी गामा कहाँ रुके थे, तो केरल कोच्चि में रुके थे, तो वहां से केरल आप याद कर लेंगे। तो तीन का याद हो गया। इसके बाद क्या है, एक दो का हम अपने खुद से याद कर लेंगे, मसूलीपट्टनम और जो है तंजोर, ठीक। तंजोर किसका था, डेनिश का। तो ये आपको चार्ट बहुत अच्छे से याद हो गया। यहां से क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलता है। तो अब आइए देखते हैं कि ये हो गया हमारे कंपनियों का आगमन का क्रम कैसे क्या था। अब हम लोग जो है एक एक देश का अध्ययन करेंगे। तो आइए आज हम जो है किसका अध्ययन करने वाले हैं, पुर्तगाल का अध्ययन करेंगे और डच का देखेंगे। आप दो कंपनियों का पूरी तरह से जो है देखने वाले हैं। तो जब ये पुर्तगाली यहाँ पे इतना दिन भाई चौदह सौ अट्ठानवे में आ गए और इतने दिनों से व्यापार करते रहे, तो जो व्यापार में लाभ होने लगा तो उन्होंने क्या किया कि यहाँ पे अपने जो है फैक्ट्री वगैरह बना लिए। तो उसको देखरेख करने के लिए क्या किए इन्होंने जो है वायसराय, वायसराय का मतलब एक समझ लीजिए कि एक जो है प्रमुख होता था जो कि वहां पे पूरा फैक्ट्री कैसे व्यापार हो रहा है, कैसे क्या हो रहा है, इस चीज की पूरी देखरेख करता था। तो इस क्रम में उन्होंने क्या किया, पहले जो है वायसराय को भेजा। एक वायसराय थे, उनका नाम था फ्रांसिसो दी अल्मीडा। कब आए? पंद्रह सौ पांच में आए और पंद्रह सौ नौ तक रहे। तो यहां से जब ये पहली बार आए तो एक एक जो है वहां से वही एक पॉइंट तो यही बन जाता है कि भारत में पुर्तगाली के प्रथम वायसराय कौन थे, तो यही थे। तो ये क्या हो गए, प्रथम वायसराय हो गए भारत में, किसके, पुर्तगाल के। ठीक है, इन्होंने ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक है, ब्लू वाटर पॉलिसी, शांति जल की नीति, शांति जल की नीति, जिसका हिंदी में नाम है शांत जल की नीति, कहां पे चलाई थी ये? हिंद महासागर में, हिंद महासागर में इन्होंने चलाई थी। ठीक है, क्या था यह नीति कि जो हिंद महासागर से जो भी आएगा व्यापारी वो कुछ उसको टैक्स देता था। ठीक है, वो टैक्स उनसे लेते थे। तो इनसे बस दो ही पॉइंट है, प्रथम वायसराय थे, ब्लू वाटर पॉलिसी या शांत जल की नीति इन्होंने चलाई थी। दूसरे वायसराय थे अल्बुकर्क। कब आए भाई? पंद्रह सौ पांच से नौ तक ये रहे और नौ से पंद्रह सौ पंद्रह तक यही रहे। इन्होंने इनको जो है पुर्तगालियों का पुर्तगालियों प्रथम सॉरी वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ठीक है, कि इन्होंने ये सब जो पूरा सिस्टम यहाँ पे फैक्ट्री वगैरह को मेंटेन करने का मतलब एक उसको मजबूती करने प्रदान करने का काम किन्होंने किया, अल्बुकर्क ने किया, इसीलिए इनको वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। ये क्या किए, जो ब्लू वाटर पॉलिसी चल रही थी इन्होंने उसको समाप्त कर दिया, अर्थात जो हिंद महासागर में टैक्स वगैरह लेते थे उन्होंने उसको समाप्त कर दिया। इसके पीछे उनका एक दिमाग था कि अगर हम टैक्स नहीं लेंगे तो ज्यादा से ज्यादा व्यापार बढ़ेगा और जो है हमारा देश मजबूत होगा। ठीक है, तो इन्होंने ब्लू वाटर पॉलिसी जो शांत जल की नीति थी उसको क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। और इन्होंने क्या किया, पंद्रह सौ दस ईस्वी में गोवा को जीत लिया। ठीक है, गोवा के राजा कौन थे, आदिल शाह थे। ठीक है, उन्होंने उनसे युद्ध हुआ और उन्होंने गोवा को जीत लिया। ठीक है, तो ये हो गया। और इन्होंने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी, कोचीन बनाई थी। ठीक है, और इन्होंने एक काम किया, थ्री जी थ्री जी की नीति ले आई।
ठीक है, एक नीति तो इन्होंने समाप्त की, ब्लू वाटर पॉलिसी, जो किसने चलाई थी? फ्रांसिसो दी अल्मीडा ने। ध्यान रखिएगा, अगर पूछा किसने चलाया था तो फ्रांसिसो दी अल्मीडा ने चलाया था ब्लू वाटर पॉलिसी, और किसने समाप्त किया तो अल्बुकर्क ने। दोनों को ध्यान रख के पढ़िएगा। तो इन्होंने जब इसको समाप्त कर दिया तो इन्होंने अपनी एक नीति ले आई थ्री जी। तो आइए थ्री जी हम यहाँ समझ लेते हैं, इसको ध्यान रखिएगा कि थ्री जी किससे रिलेटेड है, अल्बुकर्क से रिलेटेड है। यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। थ्री जी क्या थी? पहला जी थी, पहला जी था गॉड, ठीक है, गॉड, गोल्ड दूसरे जी का मतलब, और ग्लोरी, ठीक, God glow gold glory, God का मतलब ईश्वर। क्या थे ये जो पुर्तगाली लोग थे, ईसाई धर्म के प्रचारक थे, ईसाई धर्म को मानते थे। तो इन्होंने गॉड, अपने ईसाई धर्म को प्रचार करने का यहाँ पे प्रयास किया भारत में। गोल्ड, गोल्ड मतलब सोना, मतलब यहाँ से ज्यादा से ज्यादा धन कमाने की उन्होंने कोशिश की, ठीक है। ग्लोरी, ग्लोरी मतलब होता है मतलब सुंदरता। यहाँ पे सुंदरता का मतलब क्या है कि ये जो है यहाँ पे भारत वालों से, भारतवासी जो थे, महिलाएं थी, उनसे शादी करने का प्रयास किया, मतलब वैवाहिक संबंध बढ़ाए इन्होंने। तो थ्री जी इन्होंने इसकी नीति चलाई थी। कौन चलाया था? अल्बुकर्क ने चलाया था। क्या था तीनों जी का मतलब आप समझ गए हैं, मतलब गॉड अपने धर्म का प्रचार करना, गोल्ड यहाँ से धन कमाना, और ग्लोरी मतलब शादी करना, ठीक है। तो इनसे जो संबंधित था ये हम लोगों ने देख लिया। अब तीसरे आते हैं, क्या नाम है उनका? Nino de Cunha. Nino de Cunha, इन्होंने क्या काम किया, जब भाई साहब जो है अल्बुकर्क जो है गोवा को जीत लिए थे तो उन्होंने क्या किया, गोवा को ही अपनी राजधानी इन्होंने नीनो डी कुन्हा ने बना लिया, ठीक है। तो इन्होंने गोवा को अपनी राजधानी बना लिया, ठीक है। क्या पहले थी? कोचीन में थी। इन्होंने मतलब कह सकते हैं कोचीन से अपनी राजधानी को गोवा को ट्रांसफर कर दिया, कोचीन से बदलकर गोवा कर लिया इन्होंने अपनी राजधानी नीनो डी कुन्हा ने। इसके बाद उन्होंने क्या किया, पंद्रह सौ पैंतीस पे दीव को जीता और पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में इन्होंने दमन को जीत लिया था, ठीक है, मतलब अपने कब्जे में कर लिया था। तो यहाँ पे तीनों हो गए। फ्रांसिसो दी अल्मीडा क्या किए, प्रथम वायसराय थे, ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई। फिर अल्बुकर्क आए, अल्बुकर्क क्या किए, वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं, ब्लू वाटर पॉलिसी को इन्होंने समाप्त कर दिया, ठीक है। और इन्होंने अपनी एक नई नीति थ्री जी ले आई, क्या था, गोल्ड, ग्लोरी और गॉड, ठीक है। इसके बाद जो है और एक काम उन्होंने क्या किया, गोवा को जीता था। फिर नीनो डी कुन्हा आए, उन्होंने कोचीन से अपनी राजधानी को गोवा को बदल लिया, गोवा कर दिया। और इसके बाद उन्होंने क्या किया था कि दमन और दीव को अपने कब्जे में कर लिया था। तो इतने जो है यहाँ के प्रमुख वायसराय थे, ये हो जाता है। अब ये लोग जब आए पुर्तगाली लोग, अचानक जब कोई दो लोगों का मिलन होता है, मतलब आपस में लोग बातचीत करते हैं, मिलते हैं, तो क्या होता है, उससे कुछ लाभ होता है, कुछ हानि भी होता है। तो ये लोग जब आए तो वहां से हम लोगों को नई जो है कुछ कृषि की चीजें मिली, जैसे क्या क्या था, हम लोग अनानास के बारे में जान गए, तंबाकू की खेती, गन्ना, पपीता, आलू और टमाटर की खेती हम लोग यहाँ पे हमारे यहाँ हमारे यहाँ बढ़ी हो। तो आलू और टमाटर का मतलब ये है, ये क्वेश्चन पूछा भी गया कि आलू और टमाटर की प्रजाति भारत में कहाँ से आई। ठीक है, ये बीएड में, यूपी बीएड में पूछा गया क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, जितना भी लिखा हुआ है कि किसी ना किसी एग्जाम में सारा क्वेश्चन आया हुआ है। तो आप अगर आलू टमाटर पूछेगा तो कहाँ बता देंगे, आप बता देंगे कि कहाँ से लिया गया, पुर्तगाल से आया था। ठीक है, और क्या क्या आया था, पपीता, गन्ना, तंबाकू, अनानास भी वहीं से आया था। और क्या क्या लाभ हुआ भारत को, जहाज निर्माण, भारत में जहाज निर्माण की विधि जो है प्रचलित हो गई। ये लोग जहाज से ही आए थे, तो उन्होंने क्या किया, जब यहाँ रहने लगे तो इन्होंने जहाज जो है निर्माण की विधि भी भारत को जो है बताई। एक था स्थापत्य कला में एक गोथिक, गोथिक स्थापत्य कला, एक स्थापत्य कला होती है, आप लोग पढ़ेंगे, नागरी, नागर और ये जो है गांधार, मथुरा शैली, ये सारी शैली है। उसी से उसी ऐसी ही एक शैली होती है गोथिक स्थापत्य कला शैली, जो कि अपने जो है कहाँ से आई, पुर्तगाल में आई, पुर्तगाल से आई। और प्रिंटिंग प्रेस का भी जो है भारत में प्रचलन हुआ। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, छाप खाना। क्या बोलते हैं, छाप खाना, मतलब जहां पे छपता है कोई चीज, बुके उके, उसी को बोलते हैं छाप खाना। ठीक है, तो छाप खाने का आविष्कार भी हमारे, आविष्कार नहीं मतलब प्रचलन जो है भारत में पुर्तगालियों से ही हुआ था। तो ये कुछ लाभ थे हमारे यहाँ जो थे, उसको हमने देख लिया। अब दूसरी कंपनी है डच, जो कि अभी हमने डिस्कस किया। डच जो पंद्रह सौ पंचानवे में आए थे, सोलह सौ दो ईस्वी में इन्होंने कंपनी स्थापना की और मसूलीपट्टनम में इन्होंने पहली फैक्ट्री बनाई। तो उनके बारे में देख लेते हैं। डच के बारे में कुछ खास नहीं पूछा जाता है, इसलिए डच को हम लोग यहाँ देख लेते हैं। अगर कभी पूछा जाए तो डच जो है किस चीज का व्यापार करते थे, तो एक कपड़े का व्यापार करते थे। ठीक है, मुख्यतः इनका व्यापार कपड़े का था। ठीक है, ये जो है किसके नेतृत्व में भारत आए थे, तो कार्नेलियस हाउटमैन के नेतृत्व में ये लोग आए थे। और क्या हुआ कि जब जो है अंग्रेज, आगे हम लोग पढ़ेंगे कि अंग्रेजों का प्रभुत्व बढ़ने लगता है, तो उसी बीच अंग्रेज ये नहीं चाहते हैं कि कोई अन्य देश के लोग यहाँ पे रहे, तो उसी में एक जो है सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में बेदरा का ये युद्ध होता है, जो अंग्रेज और जो है अंग्रेज और डच के बीच एक संघर्ष होता है। ठीक है, अंग्रेज और डच के बीच एक संघर्ष होता है जिसमें डचों की हार हो जाती है और डच यहां से पूरी तरह से बोरिया बिस्तर अपना लेके भाग जाते हैं। इस पर डच का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। तो आज हम लोगों ने दो कंपनियों का देखा, एक पुर्तगाल का देखा और एक डच का देखा। तो डच यहाँ पे भाग जाते हैं, पुर्तगाली बने रहेंगे। तो पुर्तगाली का आगे हम देखेंगे कि अंग्रेज जब आते हैं कैसे क्या उनका जो है अंग्रेज जो है और पुर्तगालियों के बीच में एक वैवाहिक संबंध भी बनता है। ठीक है, वो सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आप लोग जो है इसको एक बार अच्छे से देखिएगा, नोट्स बनाइएगा, जिससे जैसे हम लोग हमने आपको बताया है कि कंपनियों का कैसा आगमन हुआ, कैसे उन्होंने यहाँ पे कंपनी की स्थापना की, आने का क्रम क्या था, कंपनी स्थापना का क्रम क्या है, प्रथम फैक्ट्री क्या है, वो आप लोग एक बार देख लेंगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।